हेलो दोस्तों, मैं हूं विष्णु, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल ideal opinion में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे Posterior blepharitis या Meibomitis क्या होता है, उसके कितने प्रकार होते हैं, उसके सिम्टम क्या होते हैं, उसके साइन एंड ट्रीटमेंट के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले कि हम Posterior blepharitis या Meibomitis के बारे में पढ़ें, सबसे पहले हम जान लेते हैं दोस्तों कि blefaritis क्या होता है। Blepharitis it is a sub acute or chronic inflammation of the lid margin. ठीक है, इसको एक पिक्चर की सहायता से समझिए कि नॉर्मल जो होता है इस तरीके का होता है। Blefaritis हो जाता है तो हमारे पलकों पे क्या होती है, सूजन आ जाती है, इन्फ्लामेशन हो जाता है, यानी रेड हो जाती है। आगे it is an extremely common होता है। It is can be divided into clinical type. Clinical type में जैसे Bacterial blepharitis हो गया या स्टेफाइलोकोकल blefaritis हो गया, seborrhoeic or squamous blepharitis, mixed staphylococcal with seborrhoeic blepharitis, posterior blepharitis या Meibomitis, एक होता है Parasitic blepharitis. आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Posterior blepharitis या meibomitis. It is also called meibomitis. Meibomitis का मतलब होता है that is inflammation of meibomian gland. Meibomian gland में जब इन्फ्लामेशन होता है तो उसे हम कहते हैं Meibomitis. ये दो तरीके का होता है, एक होता है Chronic Meibomitis एंड एक होता है Acute Meibomitis. क्रोनिक में क्या होता है, chronic meibomitis is a commonly occurring meibomian gland dysfunction. Meibomian gland में डिसफंक्शन होता है और it is seen more commonly in middle age person. ये मिडिल एज के पर्सन में ज़्यादा देखा जा सकता है। Acute meibomitis occur due to staphylococcal infection के कारण होता है। क्या होता है? स्टेफाइलोकोकल इन्फेक्शन के कारण होता है। It is characterized by painful swelling around the involve gland. क्या होती है, जो हमारी ग्लैंड होती है उसके चारों तरफ पेनफुल स्वेलिंग होने लगती है। इसके सिम्टम क्या होते हैं Posterior blepharitis के? क्रोनिक इरिटेशन होता है, बर्निंग होती है, इचिंग होती है, ग्रिटनेस हो जाती है, है ना, ग्रिटनेस होती है, माइल्ड लेक्राइमेशन होता है। एंड इसके बाद आता है साइन। साइन क्या क्या होते हैं? वाइट फ्रूती, मतलब कि झाग जैसा होता है ना, सफ़ेद झाग जो बनता है। Secretion are frequently seen on the lid margin.
हमारे लिड मार्जिन पर झाग जैसा दिखाई देता है एंड कैंथाई मेबोबियन सेबोरिया होता है। इसके बाद opening of meibomian gland become prominent with thick secretion. Opening of meibomian gland, जहाँ पे meibomian gland की ओपनिंग होती है वहाँ पे प्रोमिनेंट विथ थिक सिक्रीशन हो जाता है। ट्रीटमेंट इसका क्या है? लिड हाइजीन रखें, it is essential होता है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Topical antibiotic in the form of eye ointment should be rubbed at the lid margin immediately after massage. Massage के बाद, जैसे मसाज आपने कर लिया तो लिड मार्जिन पर हमें क्या लगाना है? एंटीबायोटिक का ऑइंटमेंट जो आता है उसको लगाना है। Eye drop may be used 3 to 4 time in a day. पूरे दिन में हमें आई ड्रॉप को 3 से 4 बार डालना है। नेक्स्ट आता है सिस्टेमिक टेट्रासाइक्लिन। सिस्टेमिक टेट्रासाइक्लिन जो आता है, जैसे उसमें डॉक्सीसाइक्लिन 100 mg का हम ले सकते हैं फॉर 1 वीक के लिए, then OD for 6 to 12 weeks के लिए, ठीक है। नेक्स्ट ऑकुलर लुब्रिकेंट, लुब्रिकेंटिक जो आता है आपका, मतलब आर्टिफिशियल टीयर की बात कर रहा है वो। टॉपिकल स्टेरॉयड लेते हैं इसमें हम। टॉपिकल स्टेरॉयड में जैसे आपका आ जाता है such as fluorometholone may be required in patient with papillary conjunctivitis. आगे का नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.